दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में सात दिन और बढ़ सकता है लॉकडाउन, सरकार जारी करेगी नई गाइडलाइन। जी हां, बिहार में जारी लॉकडाउन में और इजाफा होने वाला है। नीतीश सरकार लॉकडाउन सात दिन और बढ़ा सकती है। इसके साथ ही इस बार लोगों को थोड़ी छूट मिलने की संभावना जताई जा रही है। बता दें कि कोरोना के बढ़ते संक्रमण को लेकर राज्य सरकार ने बीते पाँच मई को लॉकडाउन लगाया था, जो अब तक जारी है। जानकारी के अनुसार सीएम नीतीश ने इसे लेकर कल बैठक की थी और सभी जिलों के जिला अधिकारियों से फीडबैक लिया है। साथ ही मंत्रियों और प्रधान सचिवों ने भी लॉकडाउन को बढ़ाने के संबंध में अपने विचार रखे हैं। सरकार का मानना है कि लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने से कोरोना का आंकड़ा शून्य की तरफ किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर, मुफ्त शिक्षा हेल्थ बीमा 10 लाख का फंड कोरोना से अनाथ हुए बच्चों की मदद करेगी मोदी सरकार। जी हां, कोरोना महामारी के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा ऐलान किया है। शनिवार को पीएम ने ट्वीट करके कहा कि कोरोना में अपने माता-पिता को खोने वाले सभी बच्चों को पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत सहायता दी जाएगी। ऐसे बच्चों को 18 साल की उम्र में मासिक वजीफा और 23 साल की उम्र में पीएम केयर्स से 10 लाख रुपए का फंड मिलेगा। पीएमओ से मिली जानकारी के अनुसार अनाथ हुए सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। ऐसे में जो बच्चे उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं उन्हें सरकार लोन लेने में मदद करेगी। बयान के अनुसार इस लोन पर ब्याज का भुगतान पीएम केयर फंड से किया जाएगा। इसके अलावा आयुष्मान भारत योजना के तहत 18 साल तक के बच्चों को 5 लाख रुपए का मुफ्त स्वास्थ्य बीमा मिलेगा और प्रीमियम का भुगतान पीएम केयर्स फंड द्वारा किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, अब गिरफ्तार करने से पहले बता देगी बिहार पुलिस। बिहार डीजीपी ने जारी की नई गाइडलाइन। जी हां, बिहार पुलिस ने सात साल से कम सजा के मामले में गिरफ्तारी को लेकर शनिवार को नई गाइडलाइन जारी की है। डीजीपी संजीव कुमार सिंघल ने आदेश में कहा है कि साधारण जुर्म या सात साल से कम सजा वाले मामलों में पुलिस अब सीधे गिरफ्तारी नहीं करेगी। सात साल से कम सजा वाले मामले में गिरफ्तारी करने या नहीं करने की परिस्थिति के अनुसार कुछ प्रावधान का पालन करना होगा। पुलिस अब सात साल से कम सजा वाले केस में सीधे गिरफ्तारी करने के बजाय पहले नोटिस दे सकती है। इसके बाद आरोपी जमानत लेने की कार्रवाई करेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में 15 जून से होगी बाढ़ प्रभावित गांवों की रेकी, आपदा बल और अधिकारी देंगे लोगों को बचाव के टिप्स। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की समीक्षा बैठक के बाद आपदा प्रबंधन ने 15 जून से संभावित बाढ़ प्रभावित जिलों के गांवों व पंचायतों की रेकी कराने का निर्देश दिया है। जहां पूर्व के वर्षों में बाढ़ का कहर अधिक रहा है, इन गांवों में आपदा बल के जवान लोगों के बीच जाकर यह बताएंगे कि कोरोना काल में अगर बाढ़ आती है तो वह सुरक्षित कैसे बाहर निकलेंगे। इसके लिए 10 जून से एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के जवान जिलों में तैनात हो जाएंगे। रेकी के दौरान गर्भवती महिलाएं, बुजुर्ग व बच्चों का ब्यौरा बनेगा ताकि बाढ़ के दौरान राहत व बचाव कार्य के समय आपदा बल को मालूम रहेगा कि किस गांव में कितने बच्चे, बुजुर्ग और गर्भवती की संख्या है और उन्हें पहले निकाला जा सकेगा। अगली बड़ी खबर, मिड डे मील स्कीम के तहत 11 करोड़ 8 लाख छात्रों के खाते में पैसे भेजेगी सरकार, शिक्षा मंत्री ने किया ऐलान।
जी हाँ।
मिड डे मील स्कीम के तहत बच्चों को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी डीबीटी के माध्यम से धनराशि भेजी जाएगी। के शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने मिड डे मील स्कीम के सभी पात्र बच्चों के लिए खाना पकाने की लागत के बराबर की धनराशि देने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस योजना को केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने मंजूरी दी है। सरकार को उम्मीद है कि इससे 11 करोड़ 8 लाख बच्चों को सीधा लाभ मिलेगा। भारत सरकार इस उद्देश्य के तहत सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लगभग 1200 करोड़ रुपए की अतिरिक्त धनराशि मुहैया कराएगी।
भारत
केंद्र सरकार द्वारा इस मौद्रिक सहायता से देश भर की सहायता प्राप्त स्कूलों में कक्षा एक से आठवीं तक के पढ़ने वाले लगभग 11 करोड़ 8 लाख बच्चों को लाभ होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में अभी नहीं खुलेगा स्कूल, शिक्षा मंत्री बोले फिलहाल हम इस बारे में नहीं सोच रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग और क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की रिपोर्ट के बाद ही विचार होगा। कोरोना की थर्ड वेव की आशंका है, माना जा रहा है कि अब सबसे ज्यादा खतरा बच्चों पर है। इधर साल भर से ज्यादा समय बीत गया और पढ़ाई ठप है, क्योंकि बिहार में स्कूलों को बंद हुए 430 दिन हो गए हैं। बच्चों के स्वास्थ्य के साथ ही अब पेरेंट्स उनकी पढ़ाई की चिंता भी कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार फिलहाल इस बारे में कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं है। शिक्षा विभाग फिलहाल स्वास्थ्य विभाग और क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के निर्णय का ही इंतजार करेगा। अगली बड़ी खबर, अब आम लोगों को दी जाएगी रेलवे टिकट बेचने की जिम्मेदारी, रेलवे की पहल से बेरोजगारों को मिलेगा रोजगार। जी हां, अब घर पर बेरोजगार बैठे लोगों को रोजगार मिलेगा। मालदा रेल मंडल की ओर से यह पहल शुरू की गई है। एक कैटेगरी की श्रेणी में शामिल रेलवे स्टेशन पर टिकट बिक्री का काम निजी हाथों में सौंपा जाएगा। पहले पेज में आधा दर्जन रेलवे स्टेशनों का चयन किया गया है, जिसमें भागलपुर रेंज के चार स्टेशनों का नाम शामिल है। रेलवे ने स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट के लिए टेंडर निकाला है। मालदा रेल मंडल के इस कदम से अब लोगों को रोजगार मिल सकेगा। टेंडर लेने वाले लोगों को हर टिकट पर कमीशन दिया जाएगा। टेंडर भरने की अंतिम तिथि 7 जून है।
आप है।
जानकारी के लिए बता दें कि रेलवे की ओर से बकोदी, सुजनी पाल रोड, सबोर टेकानी, गगनिया, बरहाट स्टेशन पर टिकट बेचने की जिम्मेदारी अब आम लोगों को दी जाएगी। रेलवे की ओर से तीन वर्ष का अनुबंध रहेगा। टिकट बेचे जाने वाले लोगों को कमीशन के रूप में राशि दी जाएगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार के छह जिलों में 10 से भी कम है कोरोना के मामले। पिछले 24 घंटे में मिले चौदह सौ इक्यानवे नए संक्रमित मरीज। जी हाँ, बिहार में पिछले कुछ दिनों से कोरोना वायरस के मामले में लगातार कमी देखी जा रही है। छह जिलों में कोरोना खत्म होने की कगार पर है। यहाँ 10 से कम नए मरीज मिले हैं। राज्य में पिछले 24 घंटे में चौदह सौ इक्यानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। पटना में सबसे ज्यादा एक सौ छियानवे और समस्तीपुर में 110 नए संक्रमित मिले हैं। राज्य के छह जिलों में 10 से कम नए संक्रमित की पहचान हुई है और पिछले 24 घंटे में बिरासी हजार चार सौ अड़सठ सैंपल की कोरोना जांच की गई है।
इसके
साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में कुल एक्टिव केस की संख्या अब इक्कीस हजार चौरासी तक सिमट गया है। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि मौजूदा समय में कम से कम 5000 से अधिक संक्रमित स्वस्थ हो रहे हैं। अगली बड़ी खबर, ब्लैक फंगस को लेकर सीएम नीतीश का बड़ा ऐलान, अब बिहार के सभी मेडिकल कॉलेजों में होगा इलाज। जी हाँ, बिहार में जानलेवा बीमारी ब्लैक फंगस का कहर जारी है।
इलाज।
राज्य सरकार ने पहले ही इस बीमारी को महामारी घोषित कर दिया है, लेकिन अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया है। सीएम नीतीश ने कहा कि बिहार के सभी मेडिकल कॉलेज और अस्पतालों में ब्लैक फंगस से पीड़ित मरीजों के इलाज के लिए तैयार किया जा रहा है। राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ब्लैक फंगस के बढ़ते खतरे को देखते हुए चिंता जाहिर की है। सीएम ने ट्वीट करके बताया कि बिहार में ब्लैक फंगस के मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है, इसीलिए स्वास्थ्य विभाग को सभी चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पतालों में इसके इलाज के लिए आवश्यक व्यवस्था करने को कहा गया है। अगली बड़ी खबर, जीतन मांझी ने लॉकडाउन पर उठाया सवाल, बोले ये कोरोना का समाधान नहीं, स्वास्थ्य केंद्रों की सुधारे हालात। जी हाँ, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने कोरोना से निपटने के लिए लॉकडाउन लागू करने पर सवाल उठाया है। मांझी का कहना है कि यह कोरोना का समाधान नहीं हो सकता है, इसकी बजाय गांवों तक के स्वास्थ्य केंद्रों को सुव्यवस्थित करना होगा। मांझी ने इसके साथ ही बिहार में कोरोना के मामलों में कमी लाने का श्रेय सीएम नीतीश कुमार को देते हुए उनकी तारीफ भी की है। अगली बड़ी खबर, पूर्व सांसद पप्पू यादव को झटका, अपहरण के मामले में नहीं मिली जमानत। जी हाँ, बत्तीस साल पुराने कथित अपहरण मामले में गिरफ्तार पूर्व सांसद पप्पू यादव को मधेपुरा के जिला एवं सत्र न्यायाधीश के कोर्ट से भी जमानत नहीं मिल पाई है, जिस वजह से अभी उन्हें जेल में ही रहना होगा। इससे पूर्व पप्पू यादव की जमानत याचिका उनके ट्रायल कोर्ट से रिजेक्ट हो चुकी थी। जिला एवं सत्र न्यायाधीश रमेश चंद्र मालवीय की अदालत में वर्चुअल माध्यम से जमानत याचिका पर सुनवाई की गई। इस सुनवाई में पप्पू यादव के अधिवक्ता संजय कुमार ने जमानत के पक्ष में अपनी दलील दी, जिस पर न्यायालय ने 1 जून को अगली सुनवाई की तिथि निर्धारित की है।
अगली बड़ी खबर, अब हवाई सफर होगा महंगा, एक जून से बढ़ेंगे फ्लाइट टिकट के दाम। जी हाँ, घरेलू हवाई यात्रा अब महंगी होने जा रही है। सरकार ने हवाई किराए की निचली सीमा में तेरह से सोलह फीसदी बढ़ोतरी की है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय में जारी आधिकारिक आदेश में यह कहा गया है कि हवाई यात्रा किराए में यह बढ़ोतरी एक जून से प्रभाव में आ जाएगी। हवाई किराए की ऊंची सीमा को फिलहाल पूर्ववत रखा गया है। ऐसे में अब एक जून से हवाई यात्रा करने वालों को अपनी जेब और रिले करनी पड़ेगी। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय के मुताबिक 40 मिनट की दूरी वाले विमानों के किराए की न्यूनतम सीमा तेईस सौ रुपये से बढ़कर छब्बीस सौ रुपये कर दिया गया है। वहीं 40 से 60 मिनट की दूरी वाले फ्लाइट के किराए की न्यूनतम सीमा उनतीस सौ रुपये की जगह अब तैंतीस सौ रुपये प्रति व्यक्ति की गई है। अगली बड़ी खबर, अगर टोल प्लाजा पर 10 सेकंड से ज्यादा इंतजार करना पड़ा तो नहीं देना होगा टैक्स। जी हाँ, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने टोल प्लाजा के नियम को अपडेट करते हुए एक बड़ा बदलाव किया है। बता दें कि सरकार ने हाईवे पर यात्रा को सुगम बनाने के लिए फरवरी 2021 से फास्ट टैग सिस्टम को अनिवार्य कर दिया था, जिससे कि टोल प्लाजा पर टोल टैक्स देने के लिए गाड़ियों की भीड़ और लंबी लाइनें न लगे। अब सरकार ने टोल प्लाजा पर टोल टैक्स वसूलने के लिए एक महत्वपूर्ण नियम बनाया है। इसके मुताबिक अगर टोल प्लाजा पर अगर आपके वाहन को 100 मीटर से ज़्यादा लंबा जाम मिलता है या फिर आपको टैक्स का भुगतान करते समय 10 सेकंड से ज़्यादा का इंतजार करना पड़ रहा है तो आपसे आपके वाहन के लिए टोल टैक्स नहीं वसूला जाएगा। इन दोनों ही स्थिति में आपके लिए टोल टैक्स फ्री कर दिया जाएगा। सरकार ऐसा इसलिए कर रही है ताकि टोल प्लाजा पर गाड़ियों की लंबी लाइन से जाम जैसी स्थिति पैदा ना हो और आपकी यात्रा सुगम रूप से चलती रहे। अगली बड़ी खबर, गैर मुस्लिमों को मिलेगी भारत की नागरिकता। केंद्र सरकार ने पाक, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए शरणार्थियों से मांगे आवेदन। जहां केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने भारत में पड़ोसी देशों से शरणार्थी बनकर आए गैर मुस्लिमों को भारत की नागरिकता देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए गैर मुस्लिम शरणार्थियों से भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन देने को कहा है। फिलहाल वैसे शरणार्थियों से आवेदन मांगे गए हैं जो देश के पांच राज्यों गुजरात, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के तेरह जिलों में रह रहे हैं। और अंत की बड़ी खबर, बीसीसीआई ने कर दिया ऐलान, आईपीएल के बचे हुए मुकाबले यूएई में खेले जाएंगे।
जाएंगे।
दुनिया का सबसे बड़ा लीग आईपीएल कोरोना के कारण अधूरा ही छोड़ दिया गया है, जिसके बाद से ये कयास लगाए जा रहे थे कि जल्द ही इसके बाकी मैचों को करा लिया जाएगा। कभी इंग्लैंड तो कभी भारत की चर्चा होती रही है। इसी बीच अब बीसीसीआई ने इसको लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने शनिवार को भारत में मानसून के मौसम को देखते हुए इस साल सितंबर अक्टूबर में इसका शेड्यूल तय किया है। बीसीसीआई ने सितंबर अक्टूबर के महीने में संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई में इंडियन प्रीमियर लीग 2021 सीजन के शेष मैचों को पूरा करने की घोषणा की है।
है।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में एक जून के बाद और कितने दिनों तक लॉकडाउन को बढ़ाना चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।